तो हमें गिवन है कि एक ट्राइंगल है A, B, C A, B की लेंथ है 2 और A, C की लेंथ है 1 और A, एंगल बाइसेक्टर है A का जो B, C को D पे मीट करता है अब हमें गिवन है कि A, D इक विवन है कि A, D इक विवन है तो इसका मतलब कि आंगल B, A, D is also equal to angle A, B, D मतलब ये अंगल, ये अंगल और ये अंगल ये सेम है तो अगर इस अंगल को हम X लेते हैं तो ये भी X होगा और ये भी हमारे पास कितना होगा X के एक्वल तो अगर अंगल A हमारा 2X है अंगल B X है तो अंगल C होगा 180 डिग्री माइनस ओफ अंगल A प्लस अंगल B ये अंगल हमारे पास आजाएगा 180 डिग्री माइनस 3X अब अगर हम ट्राइंगल ABC कंसिडर करें ट्राइंगल स्वरी यहाँ पे देखते हैं ट्राइंगल ABC तो अकोर्डिंग टू साइन डूल हमें पता है कि AB अपॉन साइन C इक्वल्स तू AC अपॉन साइन B इक्वल्स तू BC अपॉन साइन A यह हमें अल्रेडी पता है अगर हम इन दोनों को एक्वेट करें तो हमें मिलेगा कि साइन B बाई AC इस इक्वल्स तू साइन C बाई AB अब साइन B हमें गिवन है X तो यह चाहेगा साइन ओफ X अपॉन AC कितना है 1 इक्वल्स तू साइन ओफ सी यह अंगल है 180 डिग्री माइनस 3X अपॉन AB डाट इस चू ते हो जाएगा हमारे पास 2 साइन X इक्वल्स तू साइन ओफ 180 माइनस सीट है साइन ठीटा ते होगा साइन ओफ 180 डिग्री माइनस 3X और 180 डिग्री माइनस 3X कितना होगा हमारे पास साइन में इक्वल्स तू साइन 3X तो हमारे पास आएगा 2 साइन X इक्वल्स तू साइन 3X अब यह हो जाएगा 2 साइन X और साइन 3X ते हमारे पास 3 साइन X minus 4 sin cube x अगर हम सारी terms को एक साइड ले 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 तो हमें मिलेगा 4 sin cube x minus sin x is equal to 0 sin x commonly तो हमें मिलेगा sin x into 4 sin square x minus 1 equal to 0 अब sin x जातो 0 हो सकता है और 4 sin square x minus 1 equal to 0 यह possible नहीं को कि angle कभी 0 degree नहीं हो सकता triangle का और इसने में मिलेगा sin square x equal to 1 by 4 that means sin x is equal to plus minus 1 by 2 अब sin x equals to minus 1 by 2 कभ होगा जब यह 180 degree से लेकर 180 degree से 360 degree की बीच में angle होगा जो triangle में possible नहीं है तो यह value भी नहीं होगे हमारे पस that means हमारी value है sin x equals to half तो हमाई sin x की value आ गई अब delta में given है area of triangle तो हमें पता है area of triangle delta हो जाएगा half into a b into a c into sin a that means half into 2 into 1 into sin a कितना हमारा sin 2 x तो यह हमें मिलेगा कि delta is equal to sin 2 x अब sin 2 x हमारा कितना होगा 2 sin x into cos x that is 2 into half into cos x को हम लिख सकता है 1 minus sin square x तो ही हो जाएगा delta equals to under root में 1 minus 1 by 4 that is delta equals to under root 3 by 4 हमें value find करने 12 delta square तो हमें मिलेगा 12 delta square equals to 12 into under root 3 by 4 का whole square that is 12 into 3 by 4 तो ही आएगा मैं पस 3 into 3 that is 9 तो हमारा answer है 9 this is our solution